दोस्तों फिर से आपका एक बार स्वागत है ChemistryHub में। मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट professor Arnav, और हम लोग रिएक्टिव इंटरमीडिएट में थर्ड टॉपिक या थर्ड पॉइंट देखने वाले दोस्तों, free radical. पहले हमने देखा था व्हाट कार्बोकैटायन, उसके बाद देखा था कार्बेनियन, और अब हम लोग देख रहे हैं free radical दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों एक जब हम लोग जनरली बात करते हैं कार्बोकैटायन की, सो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने थे दोस्तों इसमें? नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन टोटली है ना, वन टू थ्री बॉन्ड, मतलब दो चार छः, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट, ठीक है दोस्तों, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट कार्बन। बात करते हैं हम लोग कार्बोएनायन की, तो उसमें टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन एट, सो क्या है carbanion two four six and two electron in this negative charge, मतलब एट इलेक्ट्रॉन। लेकिन दोस्तों जब हम लोग बात करते हैं free radical की, so free radical means what? The carbon having the single electron, neutrally charged carbon having the single electron, इसका मतलब total number of electron is equals to one two three four five six seven, सात। सो अगर हम लोग बात करते हैं डेफिनेशन एंड इंट्रोडक्शन की, जो कि ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है दोस्तों, so carbon having the odd electron, carbon having the odd electron, carbon जिसके पास ऑड इलेक्ट्रॉन है, ये इस तरीके से यहाँ सी टू एच फाइव डॉट, इसको हम लोग क्या कहेंगे दोस्तों? Free radical. These are what? These are the free radical, carbon having the odd electron. अब दोस्तों कितना है टोटल? सात इलेक्ट्रॉन है, इसका मतलब ये हाईली रिएक्टिव होगा। वो हम लोग डिस्कस करते हैं कैरेक्टरिस्टिक में दोस्तों। फिलहाल के लिए what is the under the reactive intermediates हम लोग देख रहे हैं free radical. Free radical मतलब क्या है कि carbon with single electron, carbon with one electron is called as ना पॉजिटिव ना नेगेटिव, इसको हम लोग दोस्तों क्या कहेंगे? इसको हम लोग कहेंगे free radical, जिसमें एक है, समझ लो दोस्तों। ये इस तरीके से C two H five dot, C H three dot, ठीक है ना, सही है दोस्तों। ये बनते कैसे, फॉर्मेशन किस तरीके से? सो दो तरीके से बनते हैं, ठीक है दोस्तों। कभी-कभी क्या है, एक अलग स्पेशल टाइप ऑफ रिएक्शन में भी बनते हैं, बट जनरली क्या है, थर्मल और फोटोकेमिकल, थर्मल और फोटोकेमिकल। सो जब हम बात करते हैं फॉर्मेशन और the generation of free radical, तो let we talk about the first type, that is what, the thermal, thermal formation, thermal generation या formation of free radical. Thermally कैसे बनते हैं, ठीक है दोस्तों। तो जब हम क्या करते हैं, बहुत ज्यादा हीट देते हैं, एग्जाम्पल के तौर पे जैसे परोक्सी, परोक्सी कंपाउंड है या फिर एजो कंपाउंड है। Peroxy compound, let we take example phenol peroxy, ठीक है ना, compound C six H five C double bond O O ये पेरोक्सी कंपाउंड है दोस्तों, ठीक है। अब इसको हम लोग क्या करते हैं, इस पेरोक्सी कंपाउंड को अगर बहुत ज़्यादा हीट देते हैं, टेम्परेचर बिलो 200 डिग्री सेंटीग्रेड या अप्रोक्सीमेट इतना अगर हम हीट करते हैं, ठीक है, ज़्यादा अमाउंट ऑफ हीट देते हैं तो क्या होता है, होमोलिटिक ब्रेकडाउन होता है। देखिए कंपाउंड सिमेट्रिक है, सिमेट्रिक हो या असिमेट्रिक हो, ठीक है ना, क्या हो सकता है, free radical प्रोड्यूस हो सकता है। लेकिन एक बात दिमाग में भरिए आप, थर्मली, थर्मली अगर free radical प्रोड्यूस करना है तो दोस्तों जनरली सिमेट्रिकल चाहिए। क्या चाहिए, सिमेट्रिकल कंपाउंड, सिमिलर है ना, सिमेट्रिकल। तो क्या होगा, इसका ब्रेकडाउन होगा दो पार्ट में, और दोनों भी पार्ट किस तरीके से होंगे दोस्तों, C six H five C double bond O and O dot, कितने, दो बने। देखिए दो पार्ट में डिवाइड हुआ, ये पेरोक्सी कंपाउंड है। क्या है दोस्तों, पेरोक्सी कंपाउंड है, ठीक है, पेरोक्सी, ठीक है ना। सो पेरोक्सी कंपाउंड में भी इस तरीके से होता है। अगर हम और एक एग्जांपल लेते हैं एजो कंपाउंड, ठीक है, एजो कंपाउंड लेते हैं, A B azo compound, C H three then triple bond N C H three, ठीक है दोस्तों, एजो कंपाउंड। तो इसके भी अगर हम लोग दोस्तों ब्रेकडाउन की बात करते हैं और अगर हम लोग हीट देते हैं तो क्या बनेगा, देखिए एन टू अलग हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे कैसा होगा देखिए, सिमेट्रिकल ब्रेकिंग यहाँ पे होगा दोस्तों, याद रखिएगा। सिमेट्रिकल ब्रेकिंग होने के बाद क्या बना यहाँ पर देखिए, ध्यान दीजिए, एन टू ये free radical, तो ये कंबाइन होकर क्या बनेगा, नाइट्रोजन मॉलिक्यूल बन जाएगा, एन टू मॉलिक्यूल। और यहाँ पे भी सिमेट्रिकल ब्रेकिंग हुई है तो सी एच थ्री डॉट दो बने। इस तरीके से क्या होगा दोस्तों, free radical बनेगा। सो दिमाग में फिर से आप भर लीजिए कैसे बन रहा है। अगर आप थर्मल डिकम्पोजिशन में जाते हैं, thermal formation of the free radical, या इसको हम थर्मल डिकम्पोजिशन भी कहते हैं दोस्तों, तो थर्मल डिकम्पोजिशन में क्या हो रहा है, सिमेट्रिकल मॉलिक्यूल ब्रेक हो रहा है, याद रखिए। ब्रेकिंग कहां से, मैं आपको ब्रेकिंग पॉइंट दिखा रहा हूं, ये यहाँ पे, यहाँ पे ब्रेकिंग, यहाँ पे ब्रेकिंग, इस तरीके से free radical फॉर्म होगा, ठीक है दोस्तों। इस तरीके से क्या हो रहा है, ये free radical फॉर्म हो रहा है। अब अगर हम लोग बात करते हैं, ये थर्मल ही होगा, हीट एनर्जी प्रोवाइड कर रहे हैं। अगर हम लोग लाइट एनर्जी प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है ना, सो क्या लाइट डिकम्पोजिशन दोस्तों, लाइट कौन से light, UV light, visible light, ultraviolet और विजिबल लाइट, ठीक है ना, लाइट, या फिर इसको हम क्या कहेंगे, और रेडिएशन डिकम्पोजिशन, रेडिएशन डिकम्पोजिशन ऐसे बोल लेते हैं हम लोग, रेडिएशन डिकम्पोजिशन। तो दोस्तों रेडिएशन डिकम्पोजिशन की खासियत क्या है, with the help of light अगर हम डिकम्पोजिशन करते हैं कोई कंपाउंड का तो free radical बनता है। तो लाइट में इतनी पावर है, एनर्जी है, वो एक अलग फिनोमिना है, हम किसी और वीडियो में देखेंगे।
हीट एनर्जी में मॉलिक्यूल की टोटल एनर्जी बढ़ती है, पूरा मॉलिक्यूल हीटअप होता है, लेकिन लाइट एनर्जी में पूरा मॉलिक्यूल हीटअप नहीं होता है दोस्तों। Part of, part of molecules energy increases, मतलब सिग्मा बॉन्ड के जो दो इलेक्ट्रॉन है उनकी एनर्जी इंक्रीज होती है, या फिर पाई बॉन्ड की या लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन पहले तो उसकी एनर्जी होती है और वो ब्रेकडाउन होता है। तो लाइट एनर्जी में ये पॉसिबल है कि मॉलिक्यूल अगर सिमेट्रिकल नहीं भी है, मॉलिक्यूल अगर सिमेट्रिकल नहीं भी है या सिमेट्रिकल है, तब भी वहां पे free radical formation पॉसिबल है दोस्तों। एच न्यू मतलब, एच न्यू का मतलब क्या, लाइट एनर्जी। तो देखिए अब इसका अगर सिमेट्रिकल डिकम्पोजिशन यहां से होना चाहिए, ऐसा नहीं है, मॉलिक्यूल आपको सिमेट्रिकल दिख रहा है बट अनसिमेट्रिकल ब्रेकिंग। देखिए सिमेट्रिकल ब्रेकिंग एन एन बीच में यहां पे सिमेट्रिकल ब्रेकिंग, दो पार्ट्स है में सिमेट्रिकल या, लेकिन यहां पर अनसिमेट्रिकल ब्रेकिंग हो रही है और एक असील ग्रुप फॉर्म हो रहा है with free radical and C H three with free radical. So ये पॉसिबल है सिर्फ कहां पर, in the case of the light, याद रखिएगा in case of light. So जब हम लोग बात करते हैं दोस्तों थर्मल डिकम्पोजिशन की, तो थर्मल डिकम्पोजिशन में क्या होगा, सिमेट्रिकल ब्रेकिंग होगी और ऐसे free radical प्रोड्यूस होंगे। और अगर असिमेट्रिकल अगर रेडिकल्स, free radical भी अगर प्रोड्यूस करना है so you must have to use the light. तो रेडिएशन डिकम्पोजिशन करते हैं तो इस तरीके से क्या होगा दोस्तों, इस तरीके से free radical बनेंगे। So that is all about the formation, formation of the free radical. दोस्तों अगर हम इसके कैरेक्टरिस्टिक की बात करें तो कुछ चीजें हैं। सबसे पहली बात ये हमने देखा ऐसे डिकम्पोजिशन होगा। दूसरी बात ये हाईली रिएक्टिव होंगे। क्या होंगे, बहुत हाईली रिएक्टिव होंगे। क्यों हाईली रिएक्टिव होंगे? टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन देखिए इस बॉन्ड में दो है, हम इस पीसी की बात कर रहे हैं तो एक दो तीन चार पांच छह सात, मतलब ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए, ऑक्टेट पता ना, ऑक्टेट रूल, ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, और एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत मतलब हाईली रिएक्टिव होता है। याद रखिए क्या होगा, ये बहुत ज्यादा रिएक्टिव होगा, हाईली रिएक्टिव प्रॉपर्टी की अगर बात करते हैं तो हाईली रिएक्टिव, हाईली रिएक्टिव मतलब, हाईली रिएक्टिव का मतलब क्या है, बस शॉर्टकट में लिखते हैं हाईली रिएक्टिव। कार्बोकेटायन और कार्बोएनायन के कंपैरिजन में बहुत ज्यादा रिएक्टिव होगा, और हाईली रिएक्टिव मतलब क्या होगा, शॉर्ट लाइफ होगा, बहुत कम वक्त के लिए रहेगा, जैसे चांस मिला वो। कार्बोकेटायन कार्बोएनायन क्या करते हैं, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बहुत ज्यादा अलग-अलग रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर फॉर्म करके क्या करते हैं कि वो अपनी स्टेबिलिटी प्रूव करते हैं, बट ये उतना ये नहीं। सो कार्बोकेटायन जो है बनता है इंटरमीडिएट, वो बहुत ज्यादा स्टेबल, कार्बोएनायन उससे कम स्टेबल, और ये उससे भी कम स्टेबल। क्योंकि देखिए आप इसमें छह है, मतलब इलेक्ट्रॉन पेयर्ड ऑफ है, दो चार छह पेयर्ड ऑफ है, इसमें आठ है, इलेक्ट्रॉन पेयर्ड ऑफ है पूरे, ये तो फुलफिल्ड है, कोई दिक्कत नहीं, ये क्यों स्टेबिलिटी फॉर्म करने जाएगा इसका, ठीक है, ठीक है, समझ में आ रहा है। रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर से वो स्टेबल, अदरवाइज ये।
और अब इसकी बात करते हैं तो सिर्फ 7 इलेक्ट्रॉन है, मतलब एक इलेक्ट्रॉन की कमी है। अगर एक इलेक्ट्रॉन मिल जाता है तो वो अपना ऑक्टेट कंप्लीट कर लेगा, इसलिए बहुत कम वक्त के लिए क्या करता है वो रहता है, शॉर्ट लाइफ, शॉर्ट लाइफ पीरियड है, ठीक है दोस्तों। तो थर्ड क्या कहता है कि वो पैरामैग्नेटिक होगा। पैरामैग्नेटिक का मतलब क्या है दोस्तों? पैरामैग्नेटिक का मतलब यह है कि अगर ऑड नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है तो मैग्नेटिक फील्ड में अट्रैक्ट होता है, अगर पेयर्ड है या इवन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है तो वो पेयर्ड नहीं होगा दोस्तों, ठीक है। मतलब पेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो मैग्नेटिक नहीं होगा, बट अनपेयर्ड है ना, 7 है, एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो पैरामैग्नेटिक, मैग्नेटिक फील्ड में वो अट्रैक्ट होगा दोस्तों, ठीक है। 7 ऑड इलेक्ट्रॉन है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, ऑड इलेक्ट्रॉन है, ठीक है दोस्तों। सो उसकी स्टेबिलिटी भी क्या है, थोड़ी कम है। मतलब ये कहीं ना कहीं पे क्या है दोस्तों, कैरेक्टरिस्टिक है, सिंपली हाईली रिएक्टिव है, शॉर्ट लाइफ है, पैरामैग्नेटिक है दोस्तों, समझ में आ रहा है। और वो ऑड इलेक्ट्रॉन है। So that is what, that is all about the characteristic दोस्तों। तो चलो बोर्ड तो ऑलरेडी फिल हो चुका है, हम लोग स्ट्रक्चर, स्टेबिलिटी और रिएक्शन जो है, ठीक है ना, ये 3 पॉइंट हम, अ, इसको रब करके फिर कवर अप करते हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए या फिर जो भी एक बार देख लीजिए, ठीक है। पहले मैं इसको रब कर देता हूँ दोस्तों। दोस्तों अब हम लोग बात करते हैं, चलिए next one, that is what the structure, what structure of free radical. तो structure of free radical carbocation की जैसे है, मतलब स्ट्रक्चर ऑफ free radical की अगर हम लोग बात करते हैं तो देखिए ये कार्बन विद द 3 बॉन्ड जो कि एक ही, ठीक है ना, carbon with 3 bond, this the hydrogen, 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 मतलब क्या होगा, ये तीनों भी एक ही प्लेन में होंगे, याद रखिएगा। जैसे कि कार्बोकैटायन में था, तीनों भी एक ही प्लेन में, और जो दो लोब्स है एक ऑर्बिटल के, ठीक है ना, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज था, यहाँ पर क्या है, सिर्फ एक free radical, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर होगा, याद रखिएगा। थोड़ा सा प्लेन से भटक सकता है स्लाइटली, बट इस तरीके से होगा, ये जैसे कार्बोकैटायन के जैसा है। So that is what all about the structure, this the structure of what free radical. ये एक लोब में इलेक्ट्रॉन होगा और ये तीनों भी एक प्लेन में होंगे। जब मैंने लास्ट टाइम बताया था ना, एक हाइड्रोजन, दूसरा हाइड्रोजन, इधर एक तीसरा हाइड्रोजन, एक प्लेन में, और इस तरीके से दो लोब, एक इलेक्ट्रॉन ऊपर में होगा। That is what your structure of the free radical, एक, ठीक है ना। 7 इलेक्ट्रॉन है, 1 2 3 4 5 6 7 ऑड इलेक्ट्रॉन है, इसलिए क्या है, अनस्टेबल है, रिएक्टिविटी ज्यादा है इसकी, समझ जाइएगा। पैरामैग्नेटिक भी नेचर है, ठीक है, और न्यूट्रल है क्योंकि सिंगल इलेक्ट्रॉन है, क्योंकि ये भी इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा तब प्लस होगा, याद रखिए। ये न्यूट्रल, इसमें एक इलेक्ट्रॉन आ गया तो प्लस, सॉरी इसमें, अ, एक इलेक्ट्रॉन आ गया तो माइनस, निगेटिव चार्ज, ये भी इलेक्ट्रॉन चला गया तो प्लस, याद रखिएगा। दोनों भी इलेक्ट्रॉन चले गए प्लस, एक इलेक्ट्रॉन है न्यूट्रल और एक इलेक्ट्रॉन आता है तो negative. So that is the all about. Now what about the stability? याद रखिए मैं आपको हिंट देता हूं बहुत पैरासेंट समझने के लिए।
जैसे ये स्ट्रक्चर अगर कार्बोकैटायन के जैसा है, free radical का स्ट्रक्चर अगर कार्बोकैटायन के जैसा है तो स्टेबिलिटी ऑर्डर भी कार्बोकैटायन का फॉलो करेगा। याद करो कार्बोकैटायन की stability, yes, tertiary butyl cation is more stable than the secondary, which is more than the primary, उससे मिथिल, मतलब मिथिल कैटायन उससे ज्यादा स्टेबल प्राइमरी कैटायन, फिर सेकेंडरी उससे ज्यादा टर्शरी। कार्बोकैटायन की बात कर रहा हूं। कार्बानियन में टर्शरी सबसे कम स्टेबल है, कार्बोकैटायन में टर्शरी सबसे ज्यादा स्टेबल है, कार्बानियन में टर्शरी सबसे कम स्टेबल है। तो ये भी उसी का सीक्वेंस फॉलो करेगा। किसका सीक्वेंस फॉलो करेगा? कार्बोकैटायन का। देखिए मैं कंपैरेटिव लेता हूं आपको, ठीक है ना। कार्बोकैटायन और ये दोनों भी कैसे है मैं बता रहा हूं। ये देखिए, दिस इज व्हाट, मैं पहले कार्बोकैटायन ऊपर निकाल लेता हूं, ठीक है। ये C H three C then C H three C H three, ये कार्बोकैटायन, ठीक है, कार्बोकैटायन। उसके बाद यहां पर लेते हैं हम लोग free radical, C H three C C H three, ठीक है, ये free radical याद रखिएगा। उसके बाद सेकेंडरी, देन सेकेंडरी है ना, C H three C C H three और यहां पर एक एच कार्बोकैटायन, देन प्राइमरी, ये secondary primary, C H three, then यहां पर एक एच एच ऐसे लिख लेते हैं ना, एच और ये एच, ठीक है, then methyl C H three. इसी तरीके से यहां पर होगा, same will be the structure, C H three बिल्कुल same, C H three H, सिर्फ ये free radical, इतना ही फर्क है, C H three C H C H two इसका मतलब, ठीक है ना, free radical और C H three free radical. तो दोनों का भी सीक्वेंस कैसे होगा कि this will be the more stable, ये होगा स्टेबिलिटी ऑर्डर, याद रखिएगा, ये होगा स्टेबिलिटी ऑर्डर, इस तरीके से होगा स्टेबिलिटी ऑर्डर, ये याद रखना है। इसका मतलब क्या है, वेदर इट इज कार्बोकैटायन और free radical, कार्बोकैटायन हो या free radical हो, सो टर्शियरी कार्बोकैटायन और tertiary free radical is more stable than the secondary, which is more stable than the primary and which is more stable than the methyl cation, इस तरीके से। और अगर हम लोग दोस्तों बात करते हैं कार्बानियन की, तो उसका रिवर्स होगा, मतलब कार्बोकैटायन और टर्शियरी ब्यूटिल रेडिकल में, इन दोनों में, ये दोनों क्या है, मतलब कार्बोकैटायन और free radical में ये दोनों स्टेबल है सबसे ज्यादा, और कार्बानियन में ये क्या होगा, इसका रिवर्स होगा। कार्बानियन अगर बोलेंगे तो क्या होगा, इस तरीके से, ये लेस स्टेबल, ये लेस स्टेबिलिटी ऑर्डर, याद रखिए, किसके लिए, कार्बानियन के लिए, याद रखिए, ये किसके लिए, कार्बानियन के लिए। मतलब ये दोनों कार्बोकैटायन और free radical के लिए और ये कार्बानियन के लिए। मतलब इस तरीके से देखो, आप अगर इसको याद रखते हैं दोस्तों तो आपके दिमाग में अच्छे से बैठ जाना चाहिए। This is what the stability order for the carbocation, carbanion and what, yes, free radical. याद रखिएगा। ऊपर अगर मैं आपको थोड़ा सा दिखाऊं इसको, अगर आपको बताना है तो व्हाट, ये जो ये बड़ा वाला जो मैंने लिया है this one, ये जो बिगर वाला है वो किसके लिए है? यस, वो carbocation and free radical, carbocation and free radical. और ये जो ऐसा वाला लिया है मैंने वो किसके लिए लिया है? कार्बोएनायन, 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 कार्बोएनायन या फिर कार्बोनियन, कार्बोएनायन या कार्बेनियन भी लिख सकते हो, वो निकल जाएगा दोस्तों, ठीक है। सो डिफरेंशिएटिंग फैक्टर जो मैंने आपको एक बार बता दिया दोस्तों, stability. Now let me discuss about the reaction. Generally जो free radical reaction है दोस्तों, वो free radical reaction तीन स्टेप में परफॉर्म होते हैं, इनिशिएशन, पॉलीमराइजेशन या प्रोपोगेशन एंड चेन टर्मिनेशन, तीन स्टेप में होता है। जैसे देखिए मैं आपको एक इनिशिएशन की बात बताता हूं, ठीक है ना। मतलब अगर रिएक्शन की बात करूं तो रिएक्शन में पहला कौन सा होगा? इनिशिएशन। इनिशिएशन, तो इनिशिएशन रिएक्शन कैसे होता है दोस्तों? This is Cl dot, मान के चलिए क्लोरीन free radical है और मीथेन के साथ, मीथेन का, तो क्या होगा फिर ये फॉर्म करेगा, देखिए C H three, C H three, sorry, C H three dot plus H C L, यहां से एच ले लेगा, सी एच थ्री डॉट, ये बन गया, क्या बन गया, इस तरीके से बन गया C H three dot H C L. ये क्या होगा, इनिशिएशन हो गया मिथिल रेडिकल, ठीक है ना। अब ये क्या बन गया, मिथिल free radical बन गया। अब ये मिथिल free radical क्या करेगा, दूसरे मिथिल free radical पे अटैक करेगा। समझ में आ रहा है दोस्तों, ये दूसरे मिथिल free radical पे अटैक करेगा। सो किस तरीके से करेगा, ये हो गया आपका इनिशिएशन, ठीक है ना। This is what your initiation reaction. अब सेकंड हम लोग लेते हैं, that is what, देखिए इसी में सेकंड स्टेप या फिर हम उसको क्या कहते हैं, प्रोपोगेशन कह सकते हैं। प्रोपोगेशन कैसे होगा, अब यही जो C H three free radical यहाँ पे बना है ना, वो C H three free radical फिर से क्या करेगा, एक सी एल टू मॉलिक्यूल पे अटैक करेगा, सी एल टू मॉलिक्यूल पे अटैक करेगा। तो सी एल टू मॉलिक्यूल पे अटैक करेगा तो क्या बनेगा, C H three C L methyl chloride बना। और अब फिर से क्या होगा दोस्तों, सी एच थ्री सी एल और ये free radical बन गया। अब ये free radical क्या करेगा, फिर दूसरे मॉलिक्यूल पे अटैक करेगा। क्या करेगा, दूसरे मॉलिक्यूल पे अटैक करेगा दोस्तों। इनिशिएशन प्रोसेस हो गया। अब मतलब क्या हो रहा है देखिए, ये सी एल डॉट बना, अब दूसरे पे अटैक करेगा, मतलब क्या करेगा ये मिथिल, ये जो प्रोसेस है मिथिल रेडिकल बनाएगा, मतलब क्लोरीन डॉट सी एच फोर पे अटैक किया, मिथिल रेडिकल बना, मिथिल रेडिकल बना, ये मिथिल रेडिकल फिर से क्या कर रहा है, इस क्लोरीन फिर से बना रहा है डॉट, और वो फिर से अटैक करेगा। अब ये जो मिथिल रेडिकल है ये क्या करेंगे, पॉलीमराइजेशन रिएक्शन परफॉर्म करेंगे। कैसे करेंगे पॉलीमराइजेशन रिएक्शन, प्रोपोगेशन या फिर पॉलीमराइजेशन रिएक्शन। तो प्रोपोगेशन या पॉलीमराइजेशन रिएक्शन में देखिए, मान के चलिए कि कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन, यहाँ पे C H three C H three something is there, ये सी एच थ्री जो डॉट है मिथिल रेडिकल, ये इस पे अटैक करेगा। तो मिथिल रेडिकल अगर इस पे अटैक करता है पॉलीमराइजेशन पे, क्या बन रहा है देखिए, सी एच थ्री सी ये हो गया, ठीक है, ये एक बॉन्ड ब्रेक हो गया इस तरीके से, एक पाई बॉन्ड ब्रेक हो गया, पाई बॉन्ड इधर बन गया, सी free radical इस तरीके से। अब ये चेन बढ़ते जाएगा, ये दूसरे पे अटैक करेगा, मॉलिक्यूल और लंबा होता जाएगा, और एक इस पे इथिन मॉलिक्यूल पे अटैक किया, इथिन मॉलिक्यूल और जुड़ता क्या, देखना देखिए, जैसे और एक इथिन मॉलिक्यूल इस पे जुड़ेगा तो इस तरीके से बनेगा C H three C double bond, ये सीधा सीधा दिखा दे रहा हूं मैं, ठीक है, सी। अब ये free radical इस पे एक ये ऐड हो गया, याद रखिए, देखिए मैं इसको ऐड करके दिखाता हूं तो क्या होगा, इस तरीके से अब ये चेन बढ़ते जाएगा, चेन प्रोपोगेशन, इसको हम क्या कहेंगे, chain propagation, this is what propagation. और बाद में जब रिएक्टेंट खत्म हो जाएंगे तो क्या होगा दोस्तों, that is called the chain termination, terminate होगा। तो चेन टर्मिनेशन में क्या होगा, ये जो भी, आ, free radicals है, अलग-अलग तरीके हैं चेन टर्मिनेशन के, मैं एक सिंपल आपको दिखाता हूं। सी एच थ्री डॉट, ये C H three free radical, C H three free radical मिलकर क्या बनेंगे, ethane molecule, C H three C H three. ऐसे और तरीके जिससे क्या होता है, चेन टर्मिनेट होता है। So that is what the free radical reaction, initiation, propagation और टर्मिनेशन में होता है दोस्तों, ठीक है। देख लीजिए, अच्छे से समझ लीजिए। रिएक्टिव इंटरमीडिएट में हमने तीन की डिटेल स्टडी की है, कौन सी, कार्बोकैटायन की, कार्बोएनायन की, और इस वीडियो लेक्चर में हमने देखा है free radical दोस्तों, ठीक है। तो जो भी डाउट्स है मुझे कमेंट करके जरूर पूछिएगा। जब भी आपको मौका मिले, कोई आपको नया टॉपिक लगे तो मुझे सजेस्ट जरूर कीजिएगा दोस्तों। तब तक मिलते हैं, stay healthy, stay tune, bye bye.